नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का KRISHNA ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है KRISHNA MISHRA। दोस्तों, आपके UPTET और सुपर टेट के संदर्भ में एक बहुत बड़ी सूचना निकल के आ रही है कि अब ये दोनों दोनों जो आएगा, आने वाला जो UPTET है और आने वाला जो सुपर टेट की वैकेंसी है वह अब नए आयोग के तहत किया जाएगा। यानी अब जितनी भी आपकी उत्तर प्रदेश में जितनी भी शिक्षा विभाग से जितनी भी वैकेंसी आती हैं, चाहे वो टीजीटी हो, पीजीटी हो, आपका सुपर टेट है, इन सभी के लिए एक नए शिक्षा आयोग का गठन होगा और एक शिक्षा आयोग के द्वारा अब ये सारी वैकेंसियां निकलेंगी। क्योंकि पहले क्या होता था कि पहले आपका UPTET और सुपर टेट पीएनपी कराती थी और पीएनपी में पारदर्शिता का बहुत मतलब अभाव था, बार-बार इस पे आरोप लगता था कि मतलब इसमें बहुत ज़्यादा ये धांधली होता है, सीटें बिक जाती हैं, ये वो इस तरीके का र्यूमर फैलता था, ठीक है। लेकिन अब इसके लिए क्या किया गया है, अब इसके लिए मतलब सीएम आदित्यनाथ योगी जी ने कहा है कि अब ये सारी वैकेंसियां एक शिक्षा आयोग के तहत होगी। और जैसे ही नए शिक्षा आयोग के गठन की बात की गई है, अब ये कयास लगाया जाने लगा है कि सुपर टेट के पैटर्न में भी या सिलेबस में भी कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है। तो देखिए, मैं बता दूं कि सुपर टेट के सिलेबस में तो बहुत बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, ये हो सकता है सुपर टेट के पैटर्न में जो भर्ती प्रक्रिया है उसमें बदलाव आपको देखने को मिल सकता है, और वो कौन-कौन सा बदलाव आपको देखने को मिलेगा उस पर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन जो आपका नया शिक्षा आयोग का गठन हुआ है उसका नाम क्या होगा, तो उसका नाम होगा उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग, ठीक है। इसमें एक अध्यक्ष के साथ साथ चौदह सदस्य होंगे और इसी के थ्रू अब आपकी आने वाली, चाहे वो आपकी टीजीटी की वैकेंसी हो, चाहे आपकी पीजीटी की वैकेंसी हो, चाहे आपका सुपर टेट की वैकेंसी हो, इवन आपका जो शिक्षक पात्रता परीक्षा है यानी कि यूपी टेट, UPTET और UPTET का प्राइमरी और जूनियर भी इसी आयोग के द्वारा कराया जाएगा, ठीक है। और, और क्या होगा इसमें, अब, अब जो आने वाली जो आपका सुपर टेट वैकेंसी है, इससे ये तो पता चल गया कि अब ये सुपर टेट की वैकेंसी जल्दी आएगी। और जैसा कि हम लोग कह रहे थे, बार-बार मैं कह रहा था आपको कि आप लोग अपनी तैयारी करिए, क्योंकि सुपर टेट की वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती थी। जैसे मैंने आपको जो केबीएस की वैकेंसी, मैं केबीएस की वैकेंसी आपको जून से, जून 2022 से ही मैं बार-बार कह रहा था कि आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए, केबीएस की वैकेंसी आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक देखने को मिल सकता है, लेकिन आप लोग तभी भी सीरियस नहीं हुए, ठीक है। और वही हुआ, नवंबर, 29 नवंबर को केबीएस की वैकेंसी आ गई। तो मैं तब से बार-बार आपको आगाह कर रहा था कि तैयारी शुरू कर दीजिए, तैयारी शुरू कर दीजिए, लेकिन आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया। और जैसे ही अभी आपको ये पता चला कि केबीएस का एग्जाम फेब में, फरवरी में हो जाएगा, तो आप लोग के हाथ पैर फूल गए कि अरे सर अभी तो तैयारी ही नहीं है, कैसे करेंगे, क्या करेंगे। तो इसी तरीके से ऐसी स्थिति आपके सुपर टेट के लिए ना हो, इसलिए अभी से तैयारी शुरू कर दिए। सुपर टेट की भी वैकेंसी आपके 2023 में लगभग आना तय है, ठीक है। कुछ पैटर्न कुछ बदलेगा और देख लेते हैं क्या-क्या पैटर्न बदलेगा। तो इन्होंने कहा है क्या कि समूह ग में, जैसे इन्होंने कहा कि प्राथमिक शिक्षा में, प्राथमिक शिक्षा में सहायक प्राध्यापकों की भर्ती हेतु साक्षात्कार नहीं होगा, यानी कि जो प्राथमिक भर्ती यानी जो आपका सुपर टेट है उसमें आपका साक्षात्कार नहीं होगा, ये चेंजेज हुआ है, ठीक है। यानी जो कयास लगाया जा रहा था कि अब जो सुपर टेट की वैकेंसी आएगी उसमें इंटरव्यू भी होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। और इस परीक्षा में अभ्यर्थी के भाषा ज्ञान, शिक्षक अभिरुचि, सामान्य अध्ययन पर आधारित लिखित परीक्षा एवं केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा अर्हता निर्धारित टीटी अथवा सीटीटी के प्राप्त अंकों के एक बट्टे चार अंक तथा अभ्यर्थी के मेरिट का भी निर्धारित, निर्धारित कर चयन किया जाएगा। यानी कि अब क्या होगा, जैसे पहले क्या होता था सुपर टेट में, सुपर टेट में आपका एकेडमिक की मेरिट जोड़ी जाती थी, उसके बाद से आपका जो सुपर टेट में आप जो नंबर पाते थे उसकी एकेडमिक जोड़ी जाती थी, ठीक है। लेकिन UPTET की एकेडमिक नहीं जोड़ी जाती थी। लेकिन इस बार क्या होगा, अब इस बार क्या होगा, एकेडमिक भी जुड़ेगा आपका, उसके बाद से आपका सुपर टेट में सुपर टेट का नंबर भी जुड़ेगा, और उसके साथ साथ जो उत्तर प्रदेश की शिक्षक पात्रता परीक्षा है यानी UPTET जो है उसके भी अंक जुड़ेंगे, और कितना जुड़ेगा, एक बट्टे चार अंक, यानी एक बट्टे चार अंक उसके भी जुड़ेंगे, यानी एक चौथाई नंबर उसका जुड़ेगा, ठीक। तो आप समझ सकते हैं कि अब UPTET जो है कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए, UPTET और सीटेट। तो आप में से जितने भी लोगों का अगर UPTET और सीटेट में नंबर कम है, ठीक है, वो अब, अब क्या करेंगे, आने वाला जो UPTET है उसमें उसको अच्छे से देंगे और उसको अच्छे से क्लियर करेंगे, क्योंकि अब इसका एक बट्टे चार अंक जुड़ेगा, ठीक। और देखिए अभी कुछ लोग कह रहे थे कि, अ, सर क्या एकेडमिक भी हटा दिया गया है, क्योंकि इसमें एकेडमिक की कोई बात नहीं की गई है कि एक, जो आपका एकेडमिक है जैसे कि टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और बीटीसी का जो एकेडमिक है उसको क्या इस, इस बार हटा दिया जाएगा। तो देखिए ये सभी एक र्यूमर है, अभी कुछ भी इसमें स्पष्ट नहीं है, तो हम कुछ भी ऐसा कह नहीं सकते कि हटा दिया जाएगा कि रखा जाएगा, ठीक है। ऑफिशियल जब आपका नोटिफिकेशन आएगा, जब आपका नोटिफिकेशन आएगा, जब वाकई में सुपर टेट की वैकेंसी का नोटिफिकेशन आएगा, तब उसमें क्या-क्या बदलाव होंगे, एक्चुअल बदलाव आपको वहीं पे दिखेगा, यहाँ पे आपको कुछ भी ऐसा दिखने वाला नहीं है, ठीक है। तो बस इतना कहा जा सकता है कि इस बार जो सुपर टेट की वैकेंसी है उसमें साक्षात्कार नहीं होगा, ठीक। और उसके बाद से इस बार UPTET का नंबर भी जुड़ेगा। अब एकेडमिक हटेगा कि नहीं हटेगा इसके बारे में आयोग ने कुछ अभी अभी जो ये जो पेपर रिलीज हुआ है इसमें जो अभी तक कोई मतलब, अ, ऑफिशियल अनाउंस नहीं हुआ है, तो मैं भी इस बारे में अभी कुछ कह नहीं सकता, ठीक है। बाकी जो, जो चेंजेज होंगे वो आपको वैकेंसी आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन सिलेबस में कोई बदलाव नहीं होगा, ये तो फिक्स है, ठीक है। आपका सिलेबस में कोई भी सब्जेक्ट नहीं हटने वाला है केवीएस की तरह, और ना ही कोई कुछ होने वाला है। तो आप लोग अपनी तैयारी अपनी तैयारी शुरू करिए, ये ना सोचते हुए कि UPTET जुड़ेगा कि एकेडमिक हटेगा, ये सब नहीं सोचना है। बस अब आपको तैयारी कर लेना है, क्योंकि दोस्त, दोस्तों यही दो वैकेंसी बहुत बड़ी वैकेंसी है। एक केवीएस की वैकेंसी जो आ चुकी है, जिसका एग्जाम आपका मार्च फरवरी में हो जाएगा, और एक सुपर टेट की वैकेंसी जो आने वाली है। इन दोनों वैकेंसी में से आपको एक सीट लेना है। अगर इन दोनों वैकेंसी में अगर आप अपनी एक सीट फिक्स नहीं कर पाए तो समझ लीजिए कि आपको आने वाले तीन चार साल में भी बेरोजगारी का दंश झेलना पड़ेगा। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि अभी भी जग जाइए। अभी भी आप लोग, मुझे पता है कि अभी भी बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि जब वैकेंसी आएगी हम तो भैया तभी पढ़ेंगे, इसके पहले हम नहीं पढ़ेंगे। अगर हम इसके पहले पढ़ लेंगे तो मेरा नुकसान हो जाएगा, इसके पहले हम, जब तक वैकेंसी नहीं आए तब तक हम और काम कर लेते हैं, बाकी जब वैकेंसी आएगी तभी हम इसकी तैयारी करेंगे। अगर आप ये सोच रखते हैं तो यकीन मानिए आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि इस बार जो, इस बार जो चार साल से वैकेंसी नहीं आई, इतने लंबे समय के बाद कम से कम तेरह चौदह लाख बच्चे इस वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं। और जो ऑलरेडी केवीएस में बच्चे फॉर्म भर चुके हैं वो केवीएस की तैयारी कर रहे हैं अच्छे से, और वो तैयारी कर रहे हैं, इनका मतलब उनका, उनका seventy percent syllabus super TET का तैयार रहेगा, ठीक है, पूरा पेडागॉजी उनका तैयार रहेगा, जो सीडीपी वाला सेक्शन है, पूरा उनका मैथ तैयार रहेगा, पूरा उनका इंग्लिश तैयार रहेगा, पूरा उनका सब कुछ हिंदी तैयार रहेगा, पूरा उनका करंट अफेयर जी और जी वो तैयार रहेगा। आप कहाँ से फाइट कर पाएंगे? तो इसलिए आप लोग जग जाइए और अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए ताकि आप आसानी से इसमें अपना एक सीट ले सकें, ठीक है दोस्तों। तो ये सब बदलाव होने वाला है और जो बदलाव होने वाला है वो मैंने आपको बता दिया कि लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा मतलब ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, लिखित नहीं होगा, ठीक है। इन्होंने गलती से शायद लिखित, लिखित, लिखित एवं केंद्र सरकार द्वारा जो टीटी और सीटेट की जो अंक है, अब जैसे आप लोग कुछ कह रहे थे कि सर, सर क्या सुपर टेट में सीटी, सीटेट मान्य नहीं होगा, तो नहीं, ऐसा नहीं है, सीटेट मान्य होगा। यानी टेट और सीटेट अगर आपको पास है तो उसका एक चौथाई नंबर आपसे इस, इस बार वैकेंसी में जुड़ेगा, ठीक है। बाकी जो भी चेंजेज होंगे वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने दीजिए, तभी कुछ बताया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।